ये जो फोटो आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हो ये क्या है? ये क्या है? ये क्या ये कोई बर्ड है? नहीं friends, they are not birds, they are plants. Really, ये एक ऐसा पेड़ है जो कि सिर्फ और सिर्फ ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है और ये ग्रीन हमिंग बर्ड की तरह दिखता है। और इस प्लांट का साइंटिफिक नेम है क्रोटालारिया कनिंघमी। देखो कितना मस्त है, इसका जितना पत्ता है ये सारा एक बर्ड की तरह दिख रहा है। दैट्स गजब। फैक्ट नंबर 22, देखो किसी भी जगह का आप जब रेत लेते हो ना, मान लो आप किसी समुद्र के किनारे आप हो और आप वहां से रेत उठाए तो ऑफकोर्स वो छोटा दाना मिलेगा आपको। बट जापान में जो रेत होते हैं ना समुद्र के किनारे वाले, उसमें ना बहुत ही मिस्टीरियस चीज मिलती है। आप इसे देखो, इसे टाइनी स्टार्स कहते हैं। ये ग्रेन ऑफ सैंड में पाए जाते हैं और ये स्टार शेप्ड में होते हैं। और पता है आपको ये क्या है? ये है समुद्र के अंदर लाखों साल पहले रहने वाले मरीन जीव का हड्डी। रियली आज से 555 मिलियन साल पहले जो जीव रहते थे समुद्र में वो सब मारे गए और उसका हड्डी जो है वही समुद्र के किनारे आजकल भी पाया जाता है और ये इस शेप में दिखता है। That's really amazing. Fact number 21, population density जो है ना ये बहुत ही मस्त चीज है। एक मैं आपको बात बता रहा हूँ कि एक ह्यूमन साइकोलॉजी होती है, पता है क्या? इंसान वहीं रहना चाहता है जहां पे दूसरे इंसान रहते हैं। दिल्ली इतना पॉपुलेटेड क्यों है? क्योंकि वहां पे ज्यादा लोग हैं, इसलिए वहां पे ज्यादा वैल्यू है लैंड का, सब कुछ ज्यादा है। तो जहां पे लोग हैं वहां पे लोग अट्रैक्ट होते ही है, इसलिए वहां पे बसते हैं लोग, ठीक है, इसलिए वो इतना डेंस बन जाता है। और जहां पे कम रहते हैं वहां पे बहुत कम ही लोग बसते हैं, क्योंकि साइंटिफिकली इंसान सोशल क्रिएचर्स है और वो वहीं रहना चाहेंगे जहां पर अनदर पीपल है। तो ना इसका एग्जाम्पल हमें डेंसिटी से मिलता है। दिल्ली का डेंसिटी देख लो, मुंबई का देख लो, ठीक है, और वही एग्जाम्पल है हम लोग मध्य प्रदेश या फिर वेस्ट बंगाल, तो इतना डेंसिटी नहीं है जितना दिल्ली में है, ठीक है। बट आप एक चीज को जान के हैरान हो जाओगे, एक मंगोलिया नाम का कंट्री है और उसमें आप देखो ये पूरा मंगोलिया में ना जो आप ये दो रेड डॉट देख रहे हो, बस इसी में मंगोलिया का आधा आबादी बसता है, 50%। आप सोच सकते हो half of the population of Mongolia सिर्फ इन्हीं दो डॉट में रहता है, बाकी सब बहुत कम कम लोग रहते हैं, वीरान टाइप का है पूरा मंगोलिया। आप इस मैप में देख सकते हो। ये बीच का डॉट देखो कितना amazing है। फैक्ट नंबर 20, आप हर तरह के मेढक देखे होंगे, बट इसको देखो, आप क्या कभी ऐसे मेढक को देखे हो? फ्रॉग के इस स्पीसीज का नाम है ग्लाइफोग्लॉसस मोलोसस और ये देखो कुछ ऐसा दिखता है, मोटका मोटका फ्रॉग। इसमें जो छोटे शेप के होते हैं वो ऐसे दिखते हैं, बट जो बड़े वाले होते हैं वो तो गजब दिखते हैं। फैक्ट नंबर 19, जब भी कहीं आग लगती है तो फायर फाइटर्स आते हैं और वो आते हैं और किसी बिल्डिंग के ऊपर आग बुझाना चाहते होंगे तो उन्हें जाके बुझाना पड़ता होगा, रिस्क है, ठीक है, बिल्डिंग के अंदर घुसना पड़ता है अपने पाइप को लेके बुझाने के लिए। बट ना देखो अमेरिका और वेस्टर्न कंट्रीज जो है ना, यहाँ पे ऐसे फायर फाइटर्स रिसेंटली अवेलेबल हो रहे हैं जो कि ईस्टर्न कंट्रीज में उतना नहीं है। ये देखो, ये बहुत ही यूनिक technology है कि फायर फाइटर के जो व्हीकल है उसके ऊपर इतना बड़ा एक कॉम्प्रेसेबल एक लैडर रहता है और ये बहुत ही ज्यादा ऊपर तक एक्सटेंड होता है और इसी के चलते फायर फाइटर्स बहुत ऊंचाई से इस पे पानी गिरा सकते हैं। और ऐसे भी वहाँ मशीन्स होते हैं जिसमें ना बहुत सारे लैडर्स एक बार में निकल सकते हैं। इससे आग बहुत ही आसानी से बुझ जाती है। फैक्ट नंबर 18, ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो हम लोग में से ज्यादातर लोग विंडोज यूज करते हैं कंप्यूटर में, ठीक है। इसको पैसे के मामले में हम लोग ऊपर रखें वैल्यूएशन, बट जो ईज ऑफ यूज होता है, चलाने का जो इजीनेस होता है, उसमें हम लोग को पता है कि विंडोज ही है, पर तब भी हम लोग एप्पल प्रोडक्ट को ज्यादा ऊपर रखते हैं। जो windows 95 है ना, उसका जो startup sound है ये वाला, इसे ब्रायन इनो ने क्रिएट किया था। और आपको पता है ये म्यूजिक जो बना ना, वो उन्होंने एक मैक के ऊपर बनाया था। मतलब म्यूजिक विंडोज का है बट इसे बनाने के लिए मैक ही यूज किया गया था। और उन्होंने ये कहा था कि I have never used a PC in my life, I don't like them. इसे एक बहुत ही डीप कंसेप्ट निकल के आता है कि जो ड्रग डीलर्स होते हैं वो कंज्यूम नहीं करते हैं, वो सिर्फ बेचते हैं। खुद कंज्यूम करने लगे तो डील कहां से करेंगे, है ना। भले ही ये विंडोज के लिए बना रहे साउंड, बट इसको ये विंडोज के किसी सॉफ्टवेयर पे नहीं बनाया, ये उसी को चूज किए जिससे बेस्ट म्यूजिक बन सकता है। एक मैक के ऊपर ये म्यूजिक को क्रिएट किए विंडोज का startup sound. एक और एग्जांपल मैं आपको दे रहा हूं कि आप जब भी कहीं पे लैंड खरीदोगे किसी भी रेसिडेंसी में, तो क्या होता है कि वहां पर घर बनाने के लिए आपके पास दो ऑप्शन रहता है। पहला कि आप घर खुद से बनाओ अपना वर्कर लगा के, दूसरा कि कंपनी आपके लिए घर बना देगी। तो जो लोग आके आपको बोलते हैं कि कंपनी से घर बनाओ आपका घर अच्छा बनेगा, एक इंसान आया ठीक है आपके पास, वो बोला कि कंपनी के थ्रू आप घर बनाइए ज्यादा अच्छा बनेगा, खुद से अच्छा नहीं बनेगा। और वही इंसान खुद अपना घर जब बनाने का टाइम आएगा तो उसी कंपनी से नहीं बनवाएगा, वो खुद से ही बनाएगा, भले ही दूसरों, मतलब समझ रहे हो, जो लोग बेचते हैं वो खुद कंज्यूम नहीं करते हैं, वो अपने लिए वही चूज करते हैं जो बेस्ट हो। ये बहुत ही डीप था, पता है। फैक्ट नंबर 17, जब आप किसी भी चीज को लेके आप सोचते हो अपना फ्यूचर प्लानिंग कि मेरे को ये करना ये करना है, तो पता है जब हम लोग ब्रेन को टेक्निकली स्कैन करते हैं ना, तब ये पता चलता है कि देखो आप यहाँ पे हो, आपका गोल ये है, तो आप अभी यहीं पे हो, बट आप जब उस गोल के बारे में सोचते हो, थिंक करते हो और ऐसा इमेजिन करते हो कि आप उसको अचीव कर लिए हो, तब आपके दिमाग में ऐसा केमिकल रिलीज करता है ना, जो ऐसा होता है कि आप उस गोल को अचीव करने के बाद जो केमिकल आपके दिमाग में रिलीज होगा ना, उसका छोटा सा हिस्सा आपको पहले ही उसके बारे में सोचने से रिलीज होने लगता है। और वो केमिकल आपके लिए इस पॉइंट पे जब आप कुछ भी नहीं किए हो और आप सोच रहे हो करने का, इस पॉइंट पे वो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होता है, क्योंकि वो आपको मोटिवेट करता है ताकि आप इस गोल को अचीव करो। इसलिए अपने अंदर अपने गोल्स के बारे में सोचना, इसे एफर्मेशंस कहते हैं, इसीलिए ये इतना सक्सेसफुल होता है। Affirmations actually work, affirmations really काम करते हैं ब्रेन के केमिकल के बेसिस पे भी। गोल के बारे में सोचने से आपको उस पर वर्क करने का मोटिवेशन और भी बढ़ता रहेगा। बट इसका काउंटर पॉइंट ये है कि ये भी नहीं कि दिन भर आप सोचते रहो। Balance, that's the key. Fact number 16, मेरे मन में एक बार सवाल आया था कि इस दुनिया में जितने भी कंट्री है तो इसमें कौन सा ऐसा कंट्री है जिसमें यूथ का सबसे ज्यादा पॉपुलेशन है और ओल्ड का सबसे ज्यादा पॉपुलेशन है। तो पता है इस दुनिया में इंडिया जो है ये वर्ल्ड का यंगेस्ट कंट्री है, क्योंकि रैंकिंग के मामले में और पॉपुलेशन के मामले में इंडिया में सबसे ज्यादा यूथ रहते हैं। 375 मिलियन से भी ज्यादा यूथ है इंडिया में, मतलब 30 साल के पहले के लोग। और सेकंड में चाइना है और थर्ड में इंडोनेशिया है, फोर्थ में यूएसए है। और ओल्ड कंट्री की बात करें, सबसे बूढ़े लोग जहां पे है, तो पता है जापान, इसमें सबसे ज्यादा ओल्डेस्ट लोग रहते हैं, 126 मिलियन। फिर है इटाली 60 मिलियन। फैक्ट नंबर 15, मैं आपको एक इमेज का सेट दिखा रहा हूं, आप बताइए कि ये कौन सा जानवर है। रैबिट है, राइट? लेफ्ट में रैबिट ही है, बट जो राइट में है ना, इसका नाम है हेयर। यस, ये एक एनिमल है जिसे हेयर कहते हैं, और ये दोनों कंप्लीटली डिफरेंट जानवर है, बट ये जो हेयर है ये देखो कैसे रैबिट को रिजेंबल कर रहा है। That's really amazing. Fact number 14, मैं आपको आज बहुत ही amazing फोबियाज के बारे में बताना चाहता हूँ। अजीब डर होता है ना, सबसे कॉमन एग्जांपल है हाइड्रोफोबिया। मतलब जब किसी इंसान को ऐसी साइकोलॉजिकल दिक्कत होती है जिसमें उसको पानी से डर लगने लगता है, तभी हाइड्रोफोबिया होता है। तो वैसे ही ना एंटोफोबिया, एंटोफोबिया एक होता है जिसका मतलब होता है फियर ऑफ कलर येलो। जब कोई इंसान को येलो कलर से डर लगने लगता है ना, तब उसे एंटोफोबिया कहते हैं। मतलब उसके सामने आके केला को ऐसे ऐसे करो तो वो डर जाएगा। और एक फोबिया होता है जिसे कहते हैं एराक्चिबटियरोफोबिया। इसका मतलब होता है ना एक अजीब सा डर कि जब कोई पीनट बटर या फिर कुछ भी खाता है, जो होता है ना मुंह में अंदर चिपक जाता है, तो उस पीनट बटर को खाते टाइम चिपक ना जाए, इससे इतना डर होना कि वो पसीना आने लगे, ऐसे बीमारी को कहते हैं arachibutyrophobia, fear of peanut butter sticking to the roof of your mouth. एक और फोबिया होता है, इसे कहते हैं नोमोफोबिया। नोमोफोबिया मतलब होता है fear of not being with your mobile phone. आपको डर लग रहा है कि आपको मोबाइल फोन अब नहीं मिलेगा। उनका जब battery बहुत कम होता है, 5% पे हो जाता है, तब उनको तो हार्ट बीट बढ़ने लगता है। एक ऐसा एक साइकोलॉजिकल, रियल साइकोलॉजिकल कंडीशन होता है जिसे कहते हैं nomophobia, fear of being without your mobile phone. एक और amazing सा फोबिया होता है फियर ऑफ लॉन्ग वर्ड। होता है ना, बहुत सारा लॉन्ग वर्ड होता है, जैसे बहुत एबनॉर्मल लंबा वर्ड, इससे भी किसी किसी इंसान को डर लगता है। तो लॉन्ग वर्ड का जो फियर होता है उसको मैं देखो पहली बार प्रोनाउंस करूंगा अभी। देखो क्या है, हिप्पोपोटोमॉन्स्ट्रेस्क्विप्ट एलियोफोबिया। बाप रे, इसे तो दूसरे बार पढ़ने का मन ही नहीं कर रहा है। और एक ऐसा फियर होता है जो कि amazing सा है, फियर ऑफ नंबर्स। 1 2 3 से आपको क्या डर लगता है, इसे कहेंगे एरिथमोफोबिया, और ये एकदम रियल कंडीशन है। एक और फोबिया होता है जिसके बारे में आप यकीन नहीं करोगे। क्या किसी को पैसों का डर हो सकता है? Fear of money, really? Plutophobia, इसे कहते हैं फियर ऑफ मनी। ज्यादातर लोग तो ये विश करते हैं कि मेरे पास ज्यादा पैसा हो, लेकिन जिनको प्लूटोफोबिया होता है उनको मनी और वेल्थ से ही डर लगता है। जिनको ये बीमारी होने लगता है माइंड में, वो कैरियर को जानबूझ के खत्म कर देते हैं, पता है, उनको उसी में सेटिस्फेक्शन मिलता है, मेरे पास कम पैसा हो। और उनके मन में ऐसा एक अजीब सा ये होता है ना थॉट, एक हार्ड कोर थॉट कि मेरा सारा पैसा चोरी हो जाएगा, ऐसा उनके मन में रहता है। या फिर इस पैसे को कमाने के लिए मेरे को बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना पड़ेगा, इससे डर लगता है एट the deep level. जो कि अजीब बात है साला, पैसा कमाने के लिए तो मेहनत करना ही होगा ना। अब मेहनत नहीं करेगा, प्लूटो फांकी मारेगा, प्लूटोफोबिया अपने आप को बुलवाएगा, तो फिर हो गया, फालतू बीमारी है ये। एक और फोबिया होता है amazing सा, फियर ऑफ बलून, और इसे कहते हैं globophobia. Globophobia is the fear of balloons. Balloon को देखने के बाद ही उनके अंदर टेंशन और एंजाइटी होने लगती है। अब ब्लूटोफोबिया भी एक फोबिया होती है, इसका मतलब होता है फियर ऑफ बाथिंग, नहाने से डर, अपने आप को साफ करने से डर। फैक्ट नंबर 13, एक मेरे से आपको एक डीप क्वेश्चन है, ठीक है, ये कि फैक्ट तो नहीं है बट एक क्वेश्चन है, बट बहुत इंटरेस्टिंग है। मान लो आप 78 साल के हो गए हो, ठीक है, और आप अपने लाइफ के एंड में पहुंच गए और आप फाइनली मर गए उसी साल में, ठीक है, 78 साल की उम्र में आपका देहांत हो गया। अब मरने के बाद आप ये देखें कि आप कुछ एंटिटीज से घिरे हुए हो, ठीक है, किसी अनदर रेल्म में, और आप एक कुर्सी पर बैठे हो और वो एंटिटीज आपसे ये पूछ रहे हैं कि कैसा रहा भाई आपका ट्रिप। तो वो आपको ये बोले कि वो आपको उस रेल्म में वो एंटिटीज आपको एक पिल दे दिए थे जो कि आप खाए थे, तब आपको ये एक ऐसा एक्सपीरियंस हुआ था इस दुनिया में आने का। और उस रेल्म में आप सिर्फ एक पिल लेके 15 मिनट तक आंखें बंद किए थे। तो क्या आप इस लाइफ नामक ट्रिप को, इस एक्सपीरियंस को फिर से लेना चाहोगे अगर लाइफ रियली में यही है तो? कुछ लोग जो ये सब इलीगल ड्रग्स लेते हैं ना, जैसे LSD और बाकी कंट्रोल्ड सब्सटेंस, वो जब ये सब लेते हैं ना तो क्या होता है कि उनको ना ऐसे एंटिटीज दिखते हैं एक्चुअल में, और वो ये कहते हैं कि लाइफ रियली में यही है। और वो जब किसी किसी भी सब्सटेंस को लेके उस वर्ल्ड में पहुंचते हैं एलिजेडली, तब वो लोग ये कहते हैं कि मैं जब उस रेल में पहुंचा तब बहुत एंटिटीज मेरे को चीयर अप किए हैं कि वाओ you did great. क्या ये रियल लाइफ रियल नहीं है? अजीब अजीब चीज है ये सब। तो मेरे क्वेश्चन का आंसर करो, क्या आप इस लाइफ नामक ट्रिप को फिर से लेना चाहोगे उस दुनिया के चेयर में बैठ के? फैक्ट नंबर 12, न्यू फाउंडलैंड, ये जो जगह है ना, यहाँ पे ना बहुत ज्यादा ठंड होता है। तो यहाँ पे जब विंटर होता है ना, तब क्या होता है ना कि रात भर में पूरे घर के बाहर ऐसे बर्फ जम जाता है। आप इस पिक को देख सकते हो, पूरा दरवाजा के पीछे कितना किलो का बर्फ रात भर में जम गया है। जहाँ पे एक्सट्रीम कोल्ड कंडीशन होता है वहां ऐसे ही होता है। फैक्ट नंबर 11, एक बहुत ही फनी सा फैक्ट क्या है कि ऐसे भी कई एक ऑड्स होते हैं, चांसेस होते हैं ना कि आप जो ये होता है ना मैगी चाउमीन का ये चम्मच जो आप खाते हो, ये कांटे वाला चम्मच जिसे हम कहते हैं, तो उसका पैकेट आप खरीदें, आपको बहुत सारा मिला चम्मच, बट उसमें से एक जो है ना वो बिना मैन्युफैक्चर हुआ ही निकल गया, एक फ्लैट सॉलिड निकल गया। और इसी को एक इंसान ने इंटरनेट पे पोस्ट किया था। ऐसा होने का चांस बहुत कम है, बट लोगों के साथ ऐसा होता है। फैक्ट नंबर 10, माउंट एवरेस्ट जो है ना, जो कि धरती से 8.8 किलोमीटर ऊपर तक है, वहां से जब आप धरती को देखते हो तब कुछ देखो ऐसा नजारा देखने मिलता है, पूरा धरती नजर आता है। देखो इनफैक्ट बादल भी टच होने लगते हैं और आपको जो बाहर का एटमॉस्फेयर के बाहर का इलाका है ना, स्पेस का, जहां पर ओजोन लेयर है और क्या क्या मतलब बाहरी चीजें, वो सारी चीजें आपको दिखने लगती है जब आप माउंट एवरेस्ट पर चढ़ते हो तो आपको पूरा धरती का गोल शेप भी दिखने लगता है। That's really amazing. Fact number 9, एक क्रोकोडाइल होता है जिसको देखो ऐसा दिखता है, लंबा सा मुंह आगे निकला रहता है, और ये क्रोकोडाइल्स में से सबसे यूनिक स्पीसीज में से एक है और इसे गैरियल कहते हैं, gharial crocodiles. Fact number 8, walnut जो होता है ना, अखरोट, वो पता है जब पेड़ से निकलता है ना तब वो देखो कुछ ऐसा होता है, इसी के बीच में walnut होता है और इसी के बीच में से उसे हम तोड़ते हैं। That's really amazing. Fact number 7, मेरे मन में एक थॉट आया था ना कि मेरे को मतलब जानना था किसी से भी, किसी भी ओल्ड पर्सन से कि लाइफ में मतलब देखो मेरा ये कहना है कि जो लाइफ को जी लिए हैं, जिनको बहुत एक्सपीरियंस है, वो लाइफ के एंड में समराइज कर पाते हैं कि क्या वो अच्छा करते हैं लाइफ में और क्या करना चाहिए था उनको। तो वो यूथ को एडवाइस दे सकते हैं कि आप ये करो तब आप हैप्पीनेस पाओगे जिंदगी में, ठीक है। तो मेरे को लगा कि मतलब ऐसा कौन सा ऐसा कुछ देखता हूँ कि ओल्ड पीपल क्या सजेस्ट करते हैं, कि क्या एक ऐसा टिप लाइफ का एक लाइन में जो कि मेरे लाइफ में काम आए, ताकि मैं एंड में जब पहुंचू लाइफ का ओल्ड एज, तब मैं खुद कह पाऊं कि हाँ मैंने एक सेटिस्फैक्ट्री लाइफ जिया और मेरे में हैप्पीनेस है। तो जो हैप्पी पीपल है ना, जो ओल्ड में बिल्कुल हैप्पी है, कंटेंट है, सेटिस्फाइड है लाइफ से, और जो नहीं भी सेटिस्फाइड है वो सब ना जितने भी सर्वे हुए हैं उसमें से सबसे कॉमन बात पता है क्या निकला है? एक ऐसा सजेशन जो कि ओल्ड पीपल यंग को देते हैं, किसी भी हाल में करना चाहिए जो यूथ को, वो है बी नाइस टू एवरीवन। ये देखो हेलेन है और ये 98 साल की है और ये एडवाइस दे रही है बी नाइस टू एवरीवन। ये रियली में बहुत एक की लाइन है, सबके साथ अच्छा व्यवहार करो, बी नाइस टू एवरीवन। एक बहुत ही बेसिक सा बात है, बहुत डीप भी है क्योंकि बहुत लोग इसे फॉलो नहीं करते हैं। फैक्ट नंबर 6, दुनिया का सबसे बड़ा शहर जो है वो है Tokyo. और Tokyo का ऊपर का व्यू देखो, ये है Tokyo, largest city on earth. और ये प्लेन से कुछ ऐसा दिखता है, एकदम डेंसली पॉपुलेटेड है। और ये देखो आप, मतलब देखो कितना amazing सा है, मतलब बहुत सेटिस्फैक्ट्री इमेज है एकदम। एकदम छोटा छोटा बिल्डिंग निकला हुआ, कितना ब्यूटीफुल दिख रहा है ये Tokyo प्लेन से। फैक्ट नंबर 5, एक टाइप का स्पाइडर होता है जो बहुत ही रंग बिरंगा होता है और इसे आप देखो, ये है क्रिसला। और ये स्पाइडर एक्चुअली में मल्टी कलर्ड होते हैं। इनमें आप देखो ऐसा लगता है कि सारा कलर कोई ऊपर से इस पे पेंट कर दिया है, बट ये बिल्कुल नेचुरल है। फैक्ट नंबर 4, जितने भी मूवीज में हम लोग को दिखाता है ना ऐसा मेटल वैसा मेटल, बुलेट प्रूफ ग्लास, ऐसा टाइप का जो होता है, एक एक्चुअल में ऐसा एक एलोन नाम का एक सब्सटेंस है, ये है एल्यूमिनियम ऑक्सीनाइट्राइड, एलोन कहते हैं इसे। और ये एक ट्रांसपेरेंट एल्यूमिनियम है। एल्यूमिनियम आपने देखा होगा, ये ट्रांसपेरेंट एल्यूमिनियम है। ये ग्लास से 4 गुना ज्यादा हार्ड है और 80% ट्रांसपेरेंट है और बुलेट प्रूफ भी है। जो आप देखे हो जिसमें कोई कोई स्पीच देते हैं जो बड़े बड़े लोग, तो उनके चारों तरफ एक ये रहता है, शीशा रहता है, ताकि कोई गोली भी मारे तो उनको लगे नहीं। उसमें ऐसे ही टाइप का सब्सटेंस यूज होता है कि मतलब इस पर कोई गोली भी मारेगा तो कुछ नहीं होगा। ऐसा एक कांच का फ्रेम जिसमें खड़ा होकर कोई बड़ा पर्सन स्पीच दे सकता है। फैक्ट नंबर 3, नीदरलैंड में एक आइलैंड है जिसका नाम है सिंडजिक आइलैंड। और इस आइलैंड में आप देखो, आप ये इमेज को सबसे पहले देखो, यहाँ एक घर है, यहाँ एक घर है, यहाँ एक घर है, सब आइलैंड में एक एक घर है और बीच में कोई रोड नहीं है, आपको जाना होगा सिर्फ पानी से। That's really गजब। ये आइलैंड रियली में amazing है। मतलब इसमें जो रहते होंगे उनको बोट के थ्रू ही मार्केट जाना पड़ता होगा और मार्केट भी पानी के ऊपर ही होगा। एक अजीब सा जगह है ये। फैक्ट नंबर 2, बैट को तो आप देखे होंगे, ये चमगादड़ एक ऐसा मछली होता है ना, इसका नाम है पिनेट स्पेड फिश और इसे बैट फिश भी कहा जाता है क्योंकि देखो ये कैसा है, इसका पूरा बॉडी ब्लैकिश होता है और इसका जो बॉर्डर होता है बॉडी पे वो थोड़ा येलोइश होता है और ये किसी फिल्म का CGI लगता है, बट ये रियल है। इसे बैट फिश भी कहा जाता है और ये गजब दिखता है, मतलब बहुत ही रेयर पाया जाता है बट होता है समुद्र के डीपेस्ट जगहों पे। फैक्ट नंबर 1, battery में mAh का फुल फॉर्म क्या होता है? बहुत कोई कहते हैं मिनट्स एंड आवर्स। ऐसा थोड़ी होता है कि battery अगर 5000 mAh का है तो 5000 मिनट our तक चल जाएगा, ऐसा नहीं होता है ना। इसका मतलब होता है मिली एम्पियर आवर्स।
सिंपल सा कंसेप्ट है, अगर किसी battery का mAh मान लो 3000 है, ठीक है, तो एक घंटे में वो 3000 mAh किसी भी डिवाइस को प्रोवाइड कर देगा, ठीक है, और battery खत्म हो जाएगा। देखो सिंपल है, एक battery है 3000 mAh का, ठीक है, मतलब 3000 मिली एम्पेयर पर आवर, और ये जो डिवाइस है ये 3000 मिली एम्पेयर खाता है। तो अगर ये डिवाइस 3000 मिली एम्पेयर का करंट खाता है, मतलब ये डिवाइस इस battery से एक घंटे चल जाएगा, फिर battery डेड हो जाएगा, ठीक है। तो क्या होता है कि जो टिपिकल smartphones होते हैं ना, वो एक घंटे में ना 200 mAh use करता है। तो सिंपल है, इसी से हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर 3000 mAh का battery है किसी फोन में और वो फोन 200 mAh per hour use करता है, तब 15 घंटे में 3000 खत्म हो जाएगा, बस हो गया ये। और वही अगर बड़ा डिवाइस है और उसमें 5000 mAh का battery है, और वो डिवाइस भी क्योंकि मान लो उसमें अगर 4K recording होता होगा और आप कैमरा यूज कर रहे हो, तब वो 500 मिली एम्पियर हर घंटे भी ड्रॉ करता है। तो अगर 500 mAh use करेगा हर घंटे और battery 5000 mAh का है, तो अगर 500 mAh use करेगा battery हर घंटे और कैपेसिटी 5000 है, तो 10 घंटे चलेगा। Simple. mAh milli ampere hour. Video पसंद आए तो लाइक जरूर करना, और वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताना, और शेयर भी कर देना, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी ऑन जरूर कर लेना। Thanks for watching this video.